Hello dear students, welcome to AEC plus powered by advance engineering classes. मैं राम मनोहर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत कर रहा हूं रीजनिंग के इस सेशन पर। आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं अल्फाबेट सीरीज। ठीक, अभी जो कंटिन्यू सीरीज चल रही है तो बैक टू बैक आप सारे क्वेश्चन, सारे टाइप आप देखिए, सीखिए, हर टाइप इंपॉर्टेंट रहेगा। उस पर है अब आज सीरीज। ठीक है, सीक्वेंस से हम चलते आ रहे हैं, analogy, letter to letter, letter to number, फिर और भी पेयर्स वाले, डिक्शनरी वाले और ये सीरीज। चलिए, तो आज हम सॉल्व करेंगे अल्फाबेट सीरीज। अल्फाबेट्स की एक सीरीज चलेगी, उसमें हमें अगला अल्फाबेट्स क्या आएगा ये पता करना है। फॉर एग्जाम्पल कि कैसा क्वेश्चन होता है, ऐसा क्वेश्चन होता है। ठीक, अल्फाबेट्स सीरीज। ठीक है, थ्योरेटिकली कभी ऐसा लिखा होगा थ्योरी में कि वर्णमाला के आधार पर लॉजिक लगाइए, अकॉर्डिंग अल्फाबेट्स इसमें लॉजिक लगाइए और ये क्वेश्चन मार्क। तो जैसे नंबर्स होते हैं ना कि दो चार छह आठ अगला नंबर क्या आएगा, तो वैसे ही अल्फाबेट्स होते हैं कि अल्फाबेट्स में अगला नंबर या अगला लेटर क्या आएगा। और यहाँ पे जो आपको ब्रैकेट में दिख रहे हैं चार, तो ये समझ लीजिए कि ये ऑप्शन है, इन्हीं चार में से कोई एक लेटर आएगा। तो कुछ इस तरीके से समझते हैं। और बिल्कुल दोस्तों, ये आपको सिंगल सिंगल लेटर की सीरीज दिख रही है, दो दो लेटर की सीरीज होगी, तीन तीन लेटर की सीरीज होगी, चार चार लेटर की भी सीरीज होगी। तो चाहे कितने भी लेटर की सीरीज हो, हम कॉन्सेप्ट लगाएंगे प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू से चीजें बड़ी आसान हो जाती हैं, जल्दी से सुलझ जाती हैं। तो देखिए दोस्तों कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए अल्फाबेट्स में आता है ये 18 नंबर पे, ये 21, ये 24, ये 1 और ये 4। अब जरा ध्यान से देखिए, ये 18 से कितना आगे हो गया, प्लस थ्री, ये कितना आगे हो गया, प्लस थ्री, ये भी प्लस थ्री, यहां भी बच्चों प्लस थ्री ही हुआ है, क्योंकि 24 में अगर हम 3 जोड़ दे तो कितना हो जाएगा, 27। लास्ट लेटर होता है 26 पर जेड, और जैसे ही 27, 28, 29, 30 ये लेटर आते जाएंगे तो इसमें फिर से लिखिए आप A then B then C then D, ऐसे बढ़ते चले जाइए। इसीलिए 27 के लिए इन्होंने लिखा है ए। तो यहां भी आप प्लस थ्री कर दीजिए तो 4 और 3 7। अब स्पीड से आपको पता हो कि 7 पे कौन सा लेटर होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा 7 पे होता है जी। तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है आपका ये जी। तो दोस्तों इस तरीके से ये क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा जी। ऐसे ही जरा देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर कि T R P N L then what next then what next. तो बड़ी स्पीड के साथ लॉजिक पता चलेगा with the help of place value. तो प्लेस वैल्यू लगाइए, टी आता है 20 नंबर पे, ये 18, ये 16, ये 14, ये 12, then what next then what next. तो जरा ध्यान से देखिए, 20 से 2 कम हो गया, 18 से माइनस टू, फिर माइनस टू, फिर माइनस टू और फिर से माइनस टू, फिर से माइनस टू।
माइनस टू माइनस टू करते चले जाइए। तो 12 में से दो कम कर दीजिए 10, 10 में से दो कम कर दीजिए 8। तो 10 और 8 पे स्पीड से पता हो कौन सा लेटर होता है, तो 10 पे होता है जे, 8 पे होता है एच। तो राइट आंसर हो जाएगा अगले दो लेटर बनने वाले हैं जे और एच। तो यही कहलाता है अल्फाबेट सीरीज। ठीक, एक अल्फाबेट सीरीज से उसको नहीं लेना, एक रिपीटेशन वाला क्वेश्चन होता है वो अलग है, उसमें प्लेस वैल्यू नहीं लगेगा, क्योंकि हमारा सीरीज ही चल रहा है कि रीजनिंग में वो सारे क्वेश्चन जो प्लेस वैल्यू पर डिपेंडेड है। ठीक है, कई बार एक ऐसे भी होता है दोस्तों, ब्लैंक ब्लैंक देन ब्लैंक, ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये प्लेस वैल्यू पर नहीं बनते, इसमें लॉजिक लगता है दूसरा। तो ये भी अल्फाबेट बेस्ड क्वेश्चन है, लेकिन अभी हमारा टारगेट है, अभी हमारा सीरीज है जो प्लेस वैल्यू पर बनते, फिर इनको अलग से कवर कराएंगे। ये बिना प्लेस वैल्यू के है, इसमें कुछ दूसरा लॉजिक लगेगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अगला लेटर पता करना है। तो आइए दोस्तों प्लेस वैल्यू लगाइए, दो चार छह नौ बारह सोलह, अगला क्या आएगा, तो दो से आगे बढ़ जाइए प्लस टू, फिर आगे बढ़ जाइए प्लस टू, फिर आगे बढ़ जाइए प्लस थ्री, फिर आगे बढ़ जाइए प्लस थ्री, फिर आगे प्लस फोर। तो जरा देखिए ध्यान से, plus two plus two plus three plus three plus four, तो यहां भी क्या होगा प्लस फोर, सोलह और चार बीस, बीस पे कौन सा लेटर होता है भाई इन चार में से, तो बीस पर होता है टी ट्वेंटी। तो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का टी, राइट आंसर होगा टी। ऐसे ही बढ़ते चलिए नेक्स्ट, ऐसे ही बढ़ते चलिए नेक्स्ट। अब यहां पर देखिए कहता है U then B then I then P then W, what next. तो यहां पर ये बन जाएगा twenty one then two then nine then sixteen then twenty three then what next. अब कभी कभी जब यहां पर दिक्कत हो जाए कि भाई पहला लेटर नहीं पता चल पा रहा है, तो कोई जरूरी नहीं कि पहला लेटर आप बीच से कोई भी गैप देखना शुरू कर सकते हैं, लास्ट से आप गैप देखना शुरू कर सकते हैं। कोई जरूरी नहीं कि हमेशा फर्स्ट लेटर से ही सीक्वेंस शुरू करें, कहीं से भी देख लीजिए भाई, यहां नहीं समझ में आ रहा कोई दिक्कत नहीं, यहां से शुरू कर लो। ये गैप है भाई प्लस सेवन, ये भी क्लियर समझ में आ गया प्लस सेवन, ये भी है प्लस सेवन, तो एक्चुअल में यहां भी प्लस सेवन हुआ होगा, तो ये हो जाएगा कितना ट्वेंटी एट। तो दोस्तों मैंने क्या बताया, सत्ताईस पर अगर ए है तो अट्ठाईस के लिए लिखा गया है बी, और ऐसे ही आगे बढ़ेंगे उनतीस तीस, तो बिल्कुल इसके लिए सी, इसके लिए हो जाएगा डी। तो जरा देखिए यहां पर अगर हम ऐड कर दें सेवन तो ये हो जाएगा थर्टी, और थर्टी के लिए क्या लेटर लिखने वाले हैं डी को, तो थर्टी के लिए लिखने वाले हैं डी को, तो राइट आंसर हो जाएगा डी। तो डब्ल्यू के बाद जो अगला लेटर आने वाला है राइट आंसर डी।
आगे बढ़िए, again H I K N, then what next. तो ये है भाई आठ, ये है नौ, ये है ग्यारह, ये है फोर्टीन, देन व्हाट नेक्स्ट. तो आठ से हो गया नौ प्लस वन, नौ और दो ग्यारह, फिर उसके बाद हो गया प्लस थ्री, फिर उसके बाद भाई कितना, तो जरा ध्यान से देखिए वन टू थ्री, तो ये होगा फोर, तो ये हो जाएगा भाई एटीन, एटीन पे राजा या रानी, तो एटीन पर होता है भाई आर। तो कंफ्यूजन नहीं हो, सेवनटीन पर क्यू होता है, एटीन पर आर होता है। आइए अगला जो क्वेश्चन है उसको भी देख लेते हैं। ये है भाई वन, ये है सेवन, ये है ट्वेल्व, ये है सिक्सटीन, ये है नाइनटीन। तो यहां से आगे बढ़िए, ये हो जाएगा प्लस सिक्स, ये हो जाएगा प्लस फाइव, ये हो जाएगा प्लस फोर, ये हो जाएगा प्लस थ्री और ये हो जाएगा प्लस टू। यही सीरीज तो चल रही है, छह पांच चार तीन दो, तो नौ उन्नीस बीस इक्कीस, और इक्कीस पर क्या आता है दोस्तों, इक्कीस पर आ जाता है यू, इक्कीस पर आ जाता है यू। फिर इसके बाद जैसे सेवेंथ नंबर फिर से देख लेते हैं, ये है वन, ये है फोर, ये है एट, ये है थर्टीन, देन व्हाट नेक्स्ट. तो यहां से आगे बढ़ जाते हैं, ये कितना हो गया तीन, ये कितना हो गया चार, ये कितना हो गया पांच, तो बिल्कुल ये आप कर दो छह, और यहां आ जाएगा तेरह और छह उन्नीस, उन्नीस पर क्या हो जाएगा एस, अल्फाबेट्स एस। चलिए आगे बढ़ते हैं और चलिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। ये है वन, ये है नाइन, ये है सिक्सटीन, ये है ट्वेंटी टू, फिर से वन, फिर से फाइव। तो जरा देखिए ये कितना आ गया है भाई आठ, ये कितना हो जाएगा सात, ये कितना हो जाएगा छह, ये कितना हो जाएगा पांच, तो दोस्तों पांच सत्ताईस, फिर ये कितना हो जाएगा चार, फिर ये हो जाएगा तीन, तो पांच तीन आठ, आठ पे होता है दोस्तों एच, तो राइट आंसर हो जाएगा एच। तो दोस्तों ये सिंगल सिंगल लेटर है, इस पर प्रैक्टिस ऐसा कर लीजिए कि भाई एग्जाम में पेन ही ना चलाना पड़े। अगर आपको ये ए नहीं वन दिखे, नाइन दिखे, सिक्सटीन, ट्वेंटी टू डायरेक्ट ऐसे दिखेंगे तो तुरंत आपको गैप डिटेक्ट कर लेना है। अब जरा देखिए अगला जो क्वेश्चन है डबल लेटर, कि दो दो लेटर की सीरीज होगी, तीन तीन लेटर की सीरीज होगी, चार चार लेटर की सीरीज होगी। तो मैंने आपसे कहा ना कि या तो सिंगल सिंगल लेटर की सीरीज चलेगी, या तो दो दो लेटर, या तो तीन तीन लेटर, इस तरीके से ये सीरीज चलते रहेंगे। बट चाहे दो लेटर हो, तीन लेटर हो, चार लेटर हो, फर्क नहीं पड़ता। आप क्या करना, पहले लेटर का कनेक्शन सब में पहले से देखो। जैसे पहला लेटर है भाई चौदह, फिर ये उन्नीस, फिर ये ट्वेंटी फोर, फिर ये थ्री, फिर ये एच एट। तो जरा देखिए चौदह से उन्नीस कितना आगे बढ़ गया, पांच, ये कितना आगे बढ़ गया पांच, ये भी कितना आगे बढ़ गया पांच, तो ये भी पांच ही आगे बढ़ा है। ट्वेंटी नाइन के लिए लिखेंगे ना सी को, तो फाइनली पहला लेटर हमें पता चलने वाला है, प्लस फाइव कर दो, आठ पांच तेरह, तेरह पर दोस्तों होता है एम, तो मतलब पहला तो हमें पता चल गया और सब में एम है, दूसरा लेटर भी पता लगाना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। ये आता है चार पे, ये आता है पच्चीस पे, ये आता है बीस पे, ये आता है भाई पंद्रह पे, ये आता है दस पे, ठीक। तो मैंने कहा पहले लेटर का कनेक्शन पहले लेटर से, दूसरे का कनेक्शन दूसरे से, तीसरा भी हो तो तीसरे से देखते जाओ। अब यहां समझ में नहीं आ रहा, लेकिन ये क्लियर समझ में आ रहा, माइनस, ये माइनस, ये माइनस, यहां भी माइनस पांच ही हो रहा है। डी से आप पांच लेटर पीछे खिसको, डी सी बी ए, फिर उल्टा जेड, फिर वाई, यहां से भी आप पांच लेटर माइनस हो जाओ तो ये क्या हो जाएगा भाई पांच, पांच पे क्या होता है ई, तो राइट आंसर हो जाएगा एम के साथ ई वाला, राइट आंसर हो जाएगा एम के साथ ई वाला। तो कोई दिक्कत नहीं, दो दो लेटर हो, तीन तीन लेटर हो, चार चार लेटर हो। चलिए आइए देखते हैं और भी कोई क्वेश्चन। ये है एक, जैसे देखिए ये तो सारे अपोजिट लेटर हैं दोस्तों। जैसे देखिए ये ए है, ये तीन है, ये पांच है, ये सात है। तो जरा बताइए एक है, दो नहीं है, तीन है, ठीक है, एक एक मिस करके तीन के बाद चार नहीं है, पांच है, छह नहीं है, सात है, तो आठ नहीं है, क्या होगा नौ, और नौ पर बिल्कुल आए, और आय का अपोजिट लेटर रख दो, क्योंकि ये देखो ए का अपोजिट, सी का अपोजिट, ई का अपोजिट, जी का अपोजिट, तो आई का अपोजिट आर, तो आई आर राइट आंसर होगा आई आर, ठीक है, आई आर हो जाएगा राइट आंसर जीटी के बाद। नेक्स्ट देखिए तीन तीन लेटर हो कोई दिक्कत नहीं, तीन तीन लेटर हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, ठीक। अब यहां पर देखो, अगर यहां पर पजल ना बन जाए तो मैं इनको लिख ही लेता हूं, B then E then D, ठीक है, थोड़ा दूर दूर ऐसे लिख लें क्योंकि हर लेटर का कनेक्शन बनाना है भाई। डी आई एल, फिर हो जाए ई और के और पी, अगला क्या आएगा तो जरा देखिए, देखिए भाई B C D E F, तो अगला लेटर तो भाई पहला शुरुआत होगा एफ से। दूसरा ये देखिए ई, ये आता है भाई पांच सात नौ ग्यारह, तो दूसरे का कनेक्शन दूसरे से, तो पांच दो सात, सात दो नौ, नौ और दो ग्यारह, तो ग्यारह में भी दो जोड़ दीजिए, बारह तेरह, तेरह पे क्या आ जाएगा? एम। तो दूसरा लेटर भी आ गया एफ के साथ एम वाला, आंसर आ चुका है। लेकिन और भी हम प्रैक्टिस कर लें भाई, आंसर आ चुका है तो हमारा काम है भी प्रैक्टिस कर लें। और तीसरे का कनेक्शन तीसरे से, तो ये चार, ये आठ, ये बारह और ये सोलह। तो आप देख पा रहे हो चार से चार आगे, आठ से फिर चार आगे, बारह से फिर चार आगे, तो सोलह से भी चार आगे बढ़ जाओ बीस। तो राइट आंसर है F M T, F M T. तो मैंने कहा ना दोस्तों, चाहे दो दो लेटर हो, तीन तीन लेटर हो, आप हर लेटर के सीक्वेंस से बढ़ते चले जाइए, आंसर आपको मिल जाएगा। ये हो गया नेक्स्ट। आइए देखिए फिर से, जैसे ये क्वेश्चन कहता है कि भाई ए है, ए के बाद बी, फिर इसके बाद तीन, सी है, ई है, छह है, एफ के बाद ये आई है दोस्तों, आई, और फिर उसके बाद डिजिट में टेन, फिर इसके बाद है जे, एन और ये पंद्रह। देन व्हाट नेक्स्ट. ठीक, तो थोड़ा एक्सपेंड कर लिया ताकि पजल ना बने। चलिए जरा देखिए, ये ए है, ये तीन है, ठीक है, तो बी नहीं है, सी, सी के बाद डी, ई, दो लेटर नहीं है, सीधे एफ है, इसके बाद ये सीधे दस, तो मतलब एफ के बाद सात, जी, एच, आई, तीन लेटर नहीं है, सीधे ही है। तो इसके बाद अब चार लेटर नहीं होगा, तो जे के बाद के, एल, एम, एन ये नहीं होगा, सीधे क्या होगा, ओ होगा। तो जरा ऑप्शन में देख लो, ओ से शुरू हो रहा है, तो दो ऑप्शन शुरू हो रहे हैं। तो पहला लेटर तो क्लियर हो गया ओ, दूसरा, तो दूसरा जरा देखिए, ये है दो, ये है भाई पांच, ये है भाई नौ, ये है भाई चौदह। तो जरा ध्यान से देखो, ये कितना आगे बढ़ गया, प्लस तीन, ये कितना आगे बढ़ गया, प्लस फोर, ये कितना आगे बढ़ गया, प्लस फाइव। तो यहां से कितना आगे बढ़ना है हमें, प्लस छह, तो चौदह चार बीस, ओ टी। तो राइट आंसर ओ टी। अब बीस या इक्कीस, तो ओ टी ओ टी तो दो है भाई, अब बीस या इक्कीस, तो तीन से तीन आगे बढ़ा छह, छह से चार आगे बढ़ा दस, दस से पांच आगे बढ़ा, पांच से छह आगे बढ़ जाओ, तो पंद्रह और छह इक्कीस। राइट आंसर है O T twenty one, O T twenty one. तो देखो फिर से पहले लेटर का कनेक्शन पहले से, दूसरे का दूसरे से, तीसरे का तीसरे से, आप सीरीज मैच कराते चले जाओ, आंसर बिल्कुल आपको बनता चला जाएगा। अगला, ये तो पूरा अल्फाबेट ही है भाई। देखो ए बी लिख दिया, सी नहीं है, सी के बाद डी ई एफ जी, ठीक है, जी नहीं है, H I J K L नहीं है, और आगे पांच लेटर लिखे जाएंगे, तो एल के बाद M N O P Q, फिर आर नहीं होगा, एस से आगे लेटर, तो M N O P Q, right answer M N O P Q. तो भाई ऐसे अल्फाबेट्स वाले भी मिल जाते हैं, तो बिल्कुल आप अल्फाबेट्स वाले सारे अगर दिख जाएं कि दो लेटर फिर तीन फिर चार, तो जाहिर सी बात है पांच है फिर छह है, तो ऐसे भी क्वेश्चन मिल जाएंगे दोस्तों। अब जैसे ये क्वेश्चन जरा देखिए, Y Y Z V Y Z, भाई दो चीजें तो फिक्स है सब में, Y Z Y Z Y Z, तो हमारा आंसर वाई जेड वाला ही होगा और सब में वाई जेड है। पहला लेटर पकड़ो तो ये है भाई 25, ये है 22, ये है 19, ये है 16, पहला लेटर। तो जरा देखो 16 17 18 19, 17 18 19, 19 20 21 22, 22 23 24 25। तो यहां भी जो लेटर होगा उसमें आप प्लस थ्री कर रहे हो तो 16, तो वो कौन होगा भाई 13, और 13 पे क्या होता है एम, तो M Y Z, M Y Z, ये होगा राइट आंसर। तो दोस्तों यही है अल्फाबेट बेस्ड सीरीज कि कभी भी सिंगल सिंगल लेटर वाले क्वेश्चंस हो, दो दो लेटर वाले हो, तीन तीन लेटर वाले हो, चार भी हो, ठीक, तो उसमें प्लेस वैल्यू का इस्तेमाल कीजिए। और कभी आपको अल्फाबेट्स अगर दिख रहा है कि दो लेटर, तीन लेटर, चार लेटर, पांच लेटर, तो फिर उसमें अल्फाबेट्स आप लगा दीजिए, ठीक है। चलिए, तो ये हो गए आपके अल्फाबेट सीरीज। तो दोस्तों हम लोगों ने सारे के सारे क्वेश्चंस, अल्फाबेट्स एनालॉजी हो, सीरीज हो, लेटर टू लेटर हो, लेटर टू नंबर हो, ठीक है, हर पैटर्न्स को हमने जाना परखा। और बिल्कुल जैसा कि हम यहाँ सीरीज चला रहे हैं तो जैसे ही पूरे टाइप हो जाते हैं कि लास्ट में होता है क्वेश्चन प्रैक्टिस, तो बिल्कुल अगली सीरीज आपकी एक क्वेश्चन प्रैक्टिस पर भी होगी, उसमें एक दो एक दो क्वेश्चन हर टाइप से ले लिया जाएगा, एनालॉजी से, सीरीज से, हर टाइप से, और एक बेहतरीन प्रैक्टिस भी करेंगे। चलिए दोस्तों आज की क्लास इतना ही रखते हैं। Thank you.